तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ खोया यानी कि मावा के रसगुल्ले बनाने का एकदम आसान तरीका, एकदम बाज़ार जैसे, हलवाई जैसे परफेक्ट रसगुल्ले बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। एकदम रसीला, रसदार, मुँह में जाते ही घुल जाएगा। इसको बनाना बहुत ही आसान है तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आपसे यही रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए ना तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही सॉफ्ट, नरम, बहुत ही लाजवाब ये रसगुल्ला। तो मैं किस तरीके से बनाती हूँ तो चलिए वीडियो देख लेते हैं। तो सबसे पहले बनाएँगे रसगुल्ले वाली चाशनी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप चीनी ली है, उसमें डाला है मैंने एक कप पानी। बस गैस को जला दिया है और चीनी पिघला लेंगे, उसके बाद तीन से चार मिनट इसको पका लेना है। तो रसगुल्ले वाली जो चाशनी है ना, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसके लिए कोई तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस थोड़ी सी हल्की सी चिपचिपी चाशनी बन जाए और बस आपकी चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से खौल गई थी, तो मैंने इसमें डाल दिया है कुटी हुई इलायची और बस मिक्स कर दिया है। एक मिनट और पका लिया है। मैं आपको चेक कराती हूँ, इस तरीके से चिपचिपी चाशनी बननी चाहिए, जिस तरीके से रिफाइंड ऑयल होता है ना वैसे ही। अब मैं लास्ट में डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा नींबू का रस, इससे जो हमारी चाशनी है वो जमेगी नहीं, मतलब गाढ़ी नहीं होगी। और तुरंत के तुरंत बना रहे हैं तो आप नहीं भी डाल सकते, कोई दिक्कत नहीं। इसको रखेंगे साइड में। अब देखिए मैंने लिया है यहाँ पर खोया, तो इसे मावा भी बोलते हैं। तो ये घर का बना हुआ खोया है, ये डेढ़ लीटर दूध का खोया है, लगभग 300 ग्राम खोया होगा, थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है। अब क्या करना है, जैसे इसके लिए खोया बनाते हैं ना, जैसे अगर टाइट हो जाता है, बाज़ार से लेकर आते हैं ना, थोड़ा टाइट होता है, तो उसमें उसको क्या करिए आप थोड़ा कढ़ाई में डालकर थोड़ा सा सॉफ्ट कर लीजिए, ठंडा हो जाए उसके बाद खोया को अच्छे से चिकना करना है। तो इसमें कोई लम्स गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। जैसे थोड़ी सी रखा रहता है ना खोया तो ऊपर ड्राई ड्राई सा हो जाता है, वैसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपको जो मावा है ना उसको अच्छे से मलना है, चिकना करना है, तो छः से सात मिनट लगता है, इस तरीके से कर लेना है। तो मैंने इसको देखिए इस तरीके से कर लिया है। अब क्या करना है, इसमें डालना है आपको मैदा। बिना मैदा के आपके जो खोया के रसगुल्ला बिल्कुल नहीं बन सकते हैं। तो इसमें कितना मैदा डालना है वो भी आपको मैं बताती हूँ। डिपेंड करता है कि आपका जो खोया है घर का है कि मार्केट से लेकर आए हैं, वो कितना ढीला है कितना टाइट है, तो उस हिसाब से इसमें मैदा डलता है। इस तरीके से देखिए मैंने कम से कम पाँच से छः चम्मच इसमें डाला है मैदा, तो जैसी ज़रूरत पड़ेगी वैसे ही आपको डालना है। इस तरीके से देखिए थोड़ा सा डो इस तरीके से हल्का सा टाइट होना चाहिए और एकदम से चिकना होना चाहिए। जैसे ही आपको मैदा डालते जाना है उसको मलते जाना है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके से छोटी-छोटी ये देखिए बॉल जैसी तोड़नी है।
और उसके बाद बॉल बनाने हैं। मतलब जितने बड़े आपको रसगुल्ले खाने हैं, पसंद हैं, वैसे आप बना सकते हैं, छोटे बड़े मीडियम। तो मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। तो ये जो खोया के रसगुल्ले हैं ना, ये फूलते भी हैं। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसको एकदम से चिकना बना लिया है, तो आप देख ही सकते हैं। इसी तरीके से आपको बनाकर तैयार कर लेने हैं। और आपको जितने एक बार में रसगुल्ले सेकने हैं ना कढ़ाई में, उतने ही बनाइए आप। बाद बाकी आप उसको आप ढक कर रख दीजिए।
खोया है ना जो।
देखिए इस तरीके से मैंने बना ली हैं, कुछ गोलियाँ मैंने बना ली हैं। अब इसको मैं फ्राई भी करती हूँ, इसको मैं रख दूँगी। तो सबसे पहले तेल को गर्म करना है और उसको चेक करना है। ये देखिए यूज किया हुआ तेल लिया है मैंने और उसको डालना है। जैसे ही आपकी जो गोली है ना थोड़ी देर बाद ऊपर आ जाएगी और फटेगी नहीं, तो आपका जो रसगुल्ला का बॉल है एकदम से सही है। अब आपको एक रसगुल्ला डाल के भी मैं सेक कर दिखाती हूँ। देखिए आपको गैस ना आपको बिल्कुल लो रखनी है, हल्का सा आपका तेल जब गर्म हो जाए ना फिर बिल्कुल कम कर दीजिए और इस तरीके से रसगुल्ला डालना है। और देखिए यहाँ पर क्या करना है, ऑयल को आपको इस तरीके से जैसे हिलाना है तो अपने आप रसगुल्ले में जैसे ऑयल पहुँचेगा अपने आप वो घूमेगा और वो अच्छे से सिक जाएगा। इसी तरीके से करना है। पहले आपको एक रसगुल्ला सेक कर देखना है। अगर जैसे आपका रसगुल्ला फट रहा है, ज़्यादा सॉफ्ट है, तो आपको क्या करना है, और मैदा डालकर उसको बढ़िया से चिकना करना है और टाइट भी कर लेना है। देखिए बढ़िया से रसगुल्ला सिक गया है, तो मैं और भी रसगुल्ले आपको सेक कर दिखाती हूँ। इसी तरीके से इसी प्रोसेस से सेकना है। तो एक एक करके आराम से डालने हैं, जैसे थोड़ा टाइम दे के एक एक करके डालने हैं। देखिए बुलबुले आते हैं, इतना गर्म आपका तेल होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। एक एक करके सारे रसगुल्ले डालने हैं, जितने आ जाएं, ज़्यादा एकदम से नहीं आपको डालने हैं। तो अगर आपका जैसे बाज़ार का खोया है ना, तो आप देख सकते हैं कितना मैदा आपको डालना है। तो चेक कर लेना है, जो उसका डो लगता है ना एकदम से चिकना और थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। अब क्या करना है, देखिए जब मैं सेक रही हूँ ना तो मैं रसगुल्लों को कोई टच नहीं कर रही हूँ। आपको क्या करना है, थोड़ा सा हिलाना है कढ़ाई, कल जैसे कढ़ाई को ना आप संसी वगैरह से पकड़ लीजिए और उसके बाद हिलाना है। जैसे एक साइड से इसमें देखिए डार्क कलर आ जाए ना, उसके बाद आपको हल्के हल्के हाथों से पलटना है और उसके ऊपर तेल भी इस तरीके से डालना है। जब स्किन टाइट हो जाए तब डालना है, एकदम से आपको उसको छेड़ना नहीं है। और देखिए मैं इसी तरीके से इसको डालते हुए सेक लूँगी, अच्छे से इसका कलर बढ़िया से आ जाए। जैसे मैंने एक रसगुल्ला सेक कर दिखाया था वैसे ही मैं इसको सेक ले रही हूँ। और देखिए मैंने पलट दिए हैं रसगुल्लों को।
तो फ्रेंड्स आपको याद करा दूं, अगर आपको मेरी रेसिपी रसगुल्ले बनाने की पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। नीचे लाइक का बटन दिया गया है और न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर, कर लेना, जिससे आप मेरी रेसिपी सबसे पहले देख सकें। तो देखिए मेरे जो रसगुल्ले हैं ना, बढ़िया से अच्छे से कलर आ गया है। तो ये सिक गए हैं तो इनको मैं निकाल लूँगी और डालूँगी चाशनी में। और जब आपको रसगुल्ले डालने हैं तब आपकी जो चाशनी है गर्म होनी चाहिए, गुनगुनी से थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। तब उसके बाद आपको कम से कम रसगुल्ले 15 से 20 मिनट रख देना है, तो आपके रसगुल्ले एकदम से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देख ही सकते हैं कितने बढ़िया से ये देखिए रसगुल्ले फूले हैं, एकदम सॉफ्ट बने हैं। तो इनके ऊपर आप जो चाशनी बनी है वो डाल भी सकते हैं, थोड़ी जैसे कम चाशनी है तो ऊपर से डाल सकते हैं, दूसरी भी बना सकते हैं। तो मैंने ज़्यादा नहीं बनाई चाशनी की क्योंकि वो बच जाती है। उसके बाद देखिए मैंने उसको कर लिया है सर्व। देखिए कितने फूल कर बड़े हो गए हैं। तो ये देखिए एकदम लाजवाब मार्केट जैसा रसगुल्ला, एकदम रसीला रसदार, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। ये देखिए बनकर तैयार है। तो आप भी लीजिए और इस तरीके से अपनी किचन में ज़रूर बनाइएगा। त्योहारों पर ख़ास बनाइएगा। होली का त्यौहार आ रहा है, आप इसको होली, दिवाली, रक्षाबंधन या कभी मीठा खाने का मन है तो झटपट से खोया बनाइए और घर पर ही एकदम मार्केट जैसे ये रसगुल्ला बनाकर खाइए, है ना, एकदम सॉफ्ट बना है। तो ये रखे रखे भी थोड़े से देखिए सॉफ्ट हो जाते हैं, तो बहुत ही बढ़िया बन जाते हैं। बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो मैं आपको देखिए तोड़ कर भी दिखाऊंगी, एकदम परफेक्ट बनता है, ना अंदर गुठली है। और ये देखिए कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। तो आपको मेरे तरीके से ये रसगुल्ला बनाना पसंद आया हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।